नमस्ते एवरीवन, मैं Vaidya Sarveshkumar Tiwari. आज एक पेशेंट की हिस्ट्री बताता हूँ मैं। पेशेंट नहीं, एक रिलेटिव कह सकते हैं कि मुझे फ़ोन आया, उसे नाक से खून निकल रहा था। ये मौसम है, नाक सूख जाती है, नाक ज़्यादा कोई नाक में उंगली डाल के उसे निकालने की कोशिश करते हैं तो जख्म होके रक्त खून निकलता है। लेकिन उस पेशेंट की स्पेशलिस्टी क्या थी, इसे बीच बीच में बार बार होते रहता है, पंद्रह बीस दिन में, एक महीने में, दो महीने में। तो मैंने उससे दिनचर्या पूछा तो उसमें एक चीज़ पता लगी कि वो तुलसी के पत्ते रोज़ सुबह चार से पाँच डेली खाता है। तो मैंने रक्तपित्त अध्याय पढ़ा, फिर जाके उसमें हेतु में लिखा है कि तुलसी या तुलसी के अन्य प्रकार अगर पेशेंट रोज़ खाता है तो उससे रक्तपित्त हो सकता है। तो मैंने उस हेतु को उसे को निदान परिवर्जन करने के लिए कहा। और भी अन्य जो हेतु दिए हुए थे जो हम कॉमनली डेली हैबिट्स में या डेली यूज़ करते हैं पेशेंट या हम लोग, जो है कड़ी दही की चीज़ें या फिर मूली और अरबी की सब्जी और ऐसी चीज़ें जो है खट्टी चीज़ें हो गई, और ये सोडा या बाहर की जो हम सॉस वगैरह बना के खाते हैं, ये सब चीज़ें भी रक्तपित्त के हेतु है। तो मैंने ये सब अवॉइड करने के लिए कहा है। खास करके उन्हें मैंने एक जो आदत है जो सबको लगता है कि तुलसी के पत्ते डेली खाने से इम्यूनिटी बढ़ेगी, तो मैंने वो तुलसी का पत्ता उन्हें अवॉइड करने के लिए कहा है। देखते हैं आगे जाके उसके क्या रिजल्ट्स आते हैं, उसके क्या रिव्यू आते हैं, जैसा मिलेगा हम शेयर करते हैं।